और भारतीय जनता पार्टी के भीतर बेचैनी है, उसके सब नेता परेशान हैं और वो लोग जो है रह रह करके कोई न कोई जो है नैरेटिव सेट करके और दुष्प्रचार मीडिया के माध्यम से चलाना शुरू कर देता है।
भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि अभी तक संयोजक चौथी बैठक हो चुकी है, संयोजक ही घोषणा नहीं हुई है।
अरे तो उसको बेचैनी क्या है, वो अपना देखे ना, अपना घर देखे, उसको बेचैनी क्या है। पूरे देश में भाजपा का क्रेज गिरा है। मोदी जी क्या बोले थे, पंद्रह लाख रुपया देंगे। मोदी जी बोले थे कि दो करोड़ हर साल नौकरी देंगे। मोदी जी बोले थे महंगाई घटाएंगे। इस पर क्यों नहीं भाजपा के लोग बोल रहे हैं? इस पर नहीं बोलेंगे। बिहार में भाजपा का सीट नहीं मिलेगा, पूरा इंडिया अलायंस का रहेगा। हम सब लोग एकजुट होकर के लड़ेंगे और लड़ करके बदल देंगे बिहार को, देश को। काहे टेंशन में है, सब बदलेगा।
नमस्कार, मेरा नाम सदनजड़, आप देख रहे हैं ek news24। हमारे साथ बातचीत करने के लिए CPI ML के विधायक amarjitkuswaha हैं। कन्वेनर को लेकर चर्चाएं चल रही है कि नीतीश कुमार को कन्वेनर बनाया जाएगा। चौथी बैठक दिल्ली में हुई, लेकिन नीतीश कुमार को कन्वेनर नहीं बनाया गया। संयोजक अब कयास लगाई जा रही है कि नीतीश कुमार को संयोजक बनाया जाएगा। इसके ऊपर amarjitkuswaha का क्या रिएक्शन है?
देखिए, पहली बात तो यह है कि ये इंडिया अलायंस जो है पूरी तौर पे एकजुट है और वो सब, हम सबका एक ही फोकस है कि भारतीय जनता पार्टी को देश के गद्दी से उखाड़ फेंका जाए, उसे डिफीट किया जाए। इस उद्देश्य पर सब लोग काम कर रहे हैं। और इस बीच में जहाँ तक कन्वेनर की बात आई है तो कन्वेनर कोई बन सकता है, ये बहुत बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात है कि हम सब लोग एकजुट होकर भाजपा को हरा रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी के भीतर बेचैनी है, उसके सब नेता परेशान हैं और वो लोग जो है रह रह करके कोई न कोई जो है नैरेटिव सेट करके और दुष्प्रचार मीडिया के माध्यम से चलाना शुरू कर देता है। कुछ दिन पहले अभी चल रहा था कि ललन सिंह का ये मामला है, सब चला, वो सब भाजपा का सेटिंग गेटिंग था। अरे भाई, संगठन में बदलाव होते रहते हैं, जरूरत के अनुसार लोग जहाँ समझते हैं संगठन के एक नेता को दूसरी जिम्मेवारी, दूसरे नेता को दूसरी जिम्मेवारी देते रहते हैं। उसी तरह से अलायंस में भी जिम्मेवारी जिसके माध्यम से काम बेहतर हो सके सोचा जा सकता है, दिया जा सकता है, पूरे लोग मिल करके इस पर बातचीत कर रहे हैं और मिलेगा, क्यों नहीं। नीतीश जी ऐसे भी बड़े नेता हैं, तो उसमें कहना क्या है। उनका कद छोटा थोड़ी है, बिहार के लंबे समय से सीएम रहे हैं और हैं, और जो है देश स्तर पर उन्होंने अपना कोशिश भी चलाया है, तो बड़े नेता के रूप में है, इससे कोई इनकार नहीं किया जा सकता है। अब किसको पद मिलेगा वो अलायंस में बैठ कर के तय कर लिया जाए।
भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि अभी तक संयोजक चौथी बैठक हो चुकी है, संयोजक की घोषणा नहीं हुई है।
अरे तो उसको बेचैनी क्या है, वो अपना देखे ना, अपना घर देखे, उसको बेचैनी क्या है। पूरे देश में भाजपा का क्रेज गिरा है। मोदी जी क्या बोले थे, पंद्रह लाख रुपया देंगे। मोदी जी बोले थे कि दो करोड़ हर साल नौकरी देंगे। मोदी जी बोले थे महंगाई घटाएंगे। इस पर क्यों नहीं भाजपा के लोग बोल रहे हैं? इस पर नहीं बोलेंगे। जो देश को बर्बाद उन्होंने किया उस पर नहीं बोलेंगे। अभी जो है लगातार कानूनों का उल्लंघन में संशोधन हो रहा है, वो भाजपा और आरएसएस के पक्ष में हो रहा है, तानाशाही लाने के लिए हो रहा है, मजदूरों के खिलाफ, देश के संविधान में कई संशोधन हो रहे हैं।
जी। जी।
ये सब कुछ भाजपा करते जा रही है और इसके वजह से पूरे देश की जनता में उससे नाराज़गी है, भयंकर नाराज़गी है। और उनके विदाई के बारे में जब योजना बन रहा है तो परेशान है। और बिहार में तो भाजपा का खाता तक नहीं खुलेगा, इस पोजीशन है जिस तरह के हमारा इंडिया अलायंस का ये है एकजुटता, और निश्चित तौर पे भाजपा की बेचैनी और बढ़ेगी।
क्या 2024 में बदलाव आएगा बिहार से?
बिहार ही नहीं, देश भर में बदलाव होगा, पूरे देश का मूड है।
नहीं नहीं, बिहार।
बिहार में तो बदलाव हो ही जाएगा, बिहार में भाजपा का सीट नहीं मिलेगा, पूरा इंडिया अलायंस का रहेगा।
जी।
हम सब लोग एकजुट होकर के लड़ेंगे और लड़ करके बदल देंगे बिहार को, देश को।
जी।
काहे टेंशन में है, सब बदलेगा।
आप सुन रहे थे सीपीआईएमएल विधायक amarjitkuswaha को। इन्होंने साफ तौर पर कहा कि ये लोग जो भारतीय जनता पार्टी है, ये लोग एक नैरेटिव सेट करते हैं। इन्होंने जो वादे किए थे 15 लाख हर एक गरीब के खाते में आएंगे और 2 करोड़ नौकरी देंगे, इन सब वादों का क्या हुआ? ये लोग बस नैरेटिव सेट करते हैं, काम की बात नहीं करते हैं। और जब 2024 लोकसभा चुनाव की बात हुई तो इन्होंने साफ तौर पर कहा कि बिहार ही नहीं पूरे देश से भारतीय जनता पार्टी का सफाया होगा और बिहार में तो बदलाव होना तय है। इसी तरह के तमाम अपडेट के लिए आप बने रहिए ek news24 पर। मेरे सहयोगी आशुतोष सिंह के साथ मैं सदन्य पटना।